So today our topic is introduction to graph. Graph में हमारे पास हम how to plot a point, how to plot the specific given questions, वो हम सारा कर चुके हैं। तो लास्ट हमारे पास जो टाइप आती है वो आती है कि अगर हमारे पास ग्राफ गिवन है तो हम उससे कैसे रीडिंग लेते हैं, कैसे हम आंसर्स फाइंड आउट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। देखो जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है जिसमें से हमें करेक्ट ऑप्शन फाइंड करना है। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में क्या बोला है, observe the time and distance graph. हमें क्या दे रखा है, टाइम और डिस्टेंस ग्राफ दे रखा है। राइट साइड में आप देखो टाइम दिया हुआ है मिनट्स में और यहाँ पे डिस्टेंस दी हुई है मीटर्स में, ये आपको गिवन है यहाँ पे। उसी के साथ क्या बोला है, आंसर द फॉलोइंग। अब आंसर द फॉलोइंग में हमें क्या बताना है, फर्स्ट पार्ट देखते हैं। The object was stationary for, कितनी देर के लिए स्टेशनरी था हमें ये बताना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, ग्राफ रीड करते हैं कि ग्राफ कैसे रीड करना है हमें। देखो अब ग्राफ को अगर मैं रीड कर रही हूँ तो आप ऑब्जर्व कर रहे हो ये हमारे पास टाइम है मिनट्स में जो कि एक्स एक्सिस पे दिया हुआ है। वन ब्लॉक, वन जो ग्रेटर ब्लॉक है वो देखो कितने यूनिट्स का है, टेन यूनिट्स का है। वाई एक्सिस पे जो वन ब्लॉक है, ग्रेटर ब्लॉक, बड़े वाला जो ब्लॉक है वो हंड्रेड यूनिट्स का है। ठीक है, हो गया यहाँ तक। फर्स्ट पॉइंट हमारे पास, फर्स्ट पॉइंट हमारे पास दे रखा है, दैट is this point. अब इस पॉइंट को ऑब्जर्व करो, हम देखें तो नीचे की तरफ कहाँ से जा रहा है, ये गया यहाँ से नीचे की तरफ और ये गया यहाँ पे लेफ्ट साइड में। तो हमारा पॉइंट क्या बना, पहले इस पॉइंट का नेम लिख लेते हैं यहाँ पे टेन टू हंड्रेड, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट आ गया। ठीक है, इसी तरह मैं सेकंड पॉइंट की बात करूँ तो ये हमारा सेकंड पॉइंट है, नीचे की तरफ ऐसे गया और लेफ्ट की तरफ ऐसे गया। तो एक्स एक्सिस तो वही रहा हमारे पास, सिर्फ Y sorry X axis change हुआ, वाई एक्सिस वही रहा। तो ये बन गया ट्वेंटी एंड टू हंड्रेड। अब बचता है हमारे पास थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट आप देखो तो ये हमारा थर्ड पॉइंट है, नीचे की तरफ आए और इधर लेफ्ट की साइड गए। तो इस पॉइंट का नेम क्या हुआ हमारे पास, थर्टी एंड थ्री हंड्रेड। ये पॉइंट की नेमिंग लिख दी। अब लास्ट पॉइंट बचता है हमारे पास point four, that is this point. अब इसमें लेफ्ट साइड में कहाँ मूव करे, कहीं नहीं, तो ये तो एक्स एक्सिस पे हो गया। तो इस पॉइंट का नेम क्या हो गया, फिफ्टी एंड ज़ीरो। ठीक है, फिफ्टी ज़ीरो। तो हमने सबसे पहले क्या करना है, जो भी ग्राफ आपको गिवन है उसको अच्छे से रीड करना है। रीड करने के बाद आपने सबकी नेमिंग लिखनी है जैसे हमने लिख दिया। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट आया टेन टू हंड्रेड, सेकेंड आया ट्वेंटी टू हंड्रेड, थर्ड आया थर्टी थ्री हंड्रेड और फोर्थ आया फिफ्टी एंड ज़ीरो। क्लियर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन में बोला है the object was stationary for, stationary मतलब फिक्स, चेंज नहीं होना। स्टेशनरी का मतलब क्या हो जाता है हमारे पास, फिक्स Do not change. Do not change का मतलब कि वहाँ पे जो भी उसकी स्पीड है, जो भी डिस्टेंस है, वो स्टेशनरी रही, वो फिक्स रही, वो चेंज नहीं हुई। ठीक है, अब आप देखो कहाँ पे स्पीड चेंज नहीं हुई। अगर आप फिगर में ऑब्जर्व करो तो यहाँ पे भी वो 200 डिस्टेंस थी और यहाँ पे भी 200 डिस्टेंस थी, तो यहाँ पे वो फिक्स रहा, उसकी डिस्टेंस चेंज नहीं हुई। कितने टाइम पीरियड के लिए? टाइम पीरियड नीचे आएगा 20 और 10, तो चेंज इन टाइम कितना आएगा 20 माइनस 10। तो लिखें साइड में, तो मैं लिख देती हूँ टाइम कितना आया 20 माइनस 10, तो कितना आ गया 10 मिनट्स। ये आपने कहाँ से ऑब्जर्व किया? ये आपने फिगर से ऑब्जर्व किया कि ये जो डिस्टेंस है 200 वाली वो चेंज नहीं हुई, वो फिक्स रही है। तो आप देखते हैं कितने टाइम के लिए फिक्स रही है। तो ये देखा इसका टाइम आया 10 मिनट्स, इसका टाइम है 20 मिनट्स, तो 10 मिनट्स से 20 मिनट्स के लिए जो है वो फिक्स रही है। तो 10 मिनट्स से 20 मिनट कितना डिफरेंस बनता है? 20 minus 10 that is 10 minutes. तो इसलिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी आंसर इज करेक्ट। तो हमारा आंसर क्या आया? डी। ठीक है, फिर आते हैं इसके सेकेंड पार्ट पे। सेकेंड पार्ट में क्या बोला है? The object started back journey from a distance of. The object started back journey from a distance of. आपको क्वेश्चन बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। बैक जर्नी स्टार्ट की है, बैक जर्नी का मतलब दोबारा उसके बाद वापस जाना शुरू कर दिया। ठीक है, इंक्रीज अगर करते हैं हम डिस्टेंस तो हमारी जर्नी आगे की तरफ बढ़ रही है। अगर हमारी डिस्टेंस डिक्रीज होना शुरू हुई, मतलब हम वापस जाना शुरू हुए, तो वो क्या हो गया? बैक जर्नी। तो इसमें क्या बोला है? स्टार्टेड, कि कहाँ से स्टार्ट हुई। अब आ जाते हैं ग्राफ में। ग्राफ में आप देखो, पहले हम गए कहाँ से? ज़ीरो से 200 डिस्टेंस पे, फिर 200, फिर हम 300 डिस्टेंस पे गए और फिर हम वापस घूमते घूमते डिस्टेंस कितनी आ गई हमारी? ज़ीरो आ गई, क्योंकि यहाँ पे वाई ज़ीरो है। तो कहाँ से हमारी डिस्टेंस जो है वो वापस आना शुरू हुई? 300 से। ये वाला पॉइंट मेरे को दिख रहा है जहाँ से डिस्टेंस हमने वापस आना शुरू किया, तो इसलिए यहाँ पे हमारी डिस्टेंस क्या होगी? 300, जहाँ से हमने मूव बैक करना शुरू किया। Third point is time taken to reach the distance of 75 metre. अब 75 मीटर डिस्टेंस देखें कितना टाइम मिला वहाँ पे। 75 के लिए हमें ग्राफ ड्रॉ करना पड़ेगा छोटा सा। अब देखो ये है 100, हंड्रेड का मतलब सबसे पहले ब्लॉक्स करते हैं डिवाइड। हंड्रेड का मतलब हमारे पास जो टेन लाइन्स हैं वो हंड्रेड को शो कर रही है, तो वन लाइन किसको शो करेगी वाई एक्सिस पे, हंड्रेड अपॉन टेन यानी कि टेन मीटर को। ठीक है, ये किस पे बात हुई है, वाई एक्सिस पे हमारी वन लाइन टेन मीटर को शो कर रही है। हमें कितने मीटर चाहिए, सेवेंटी फाइव। तो चलें कितनी लाइन पे पहुंचेंगे हम, यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट हम सेवन और एट लाइन के बीच में रहेंगे यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे अगर हम जा रहे हैं तो हमें बताना है कि हमारा टाइम कैसे चेंज होगा, हमारा टाइम जो है वो कितने मिनट आएगा, हमें 75 मीटर डिस्टेंस लेने के लिए कितने टाइम की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखो जो हमारी टोटल डिस्टेंस है, अगर आप ग्राफ में देखो तो 200 किलोमीटर, 200 मीटर सॉरी, वो हमने कितने मिनट्स में कवर किया, वो हमने 10 मिनट्स में कवर किया है। ठीक है, ज़ीरो से 10 मिनट में हमने 200 कवर किया। ये जो बेटा थर्ड पार्ट है इसमें 75 मीटर जो है वो गलत दे रखा है, ऑप्शन उसके अकॉर्डिंगली नहीं दे रखे, यहाँ 75 की जगह आएगा 80 मीटर, तो आपको लिखना है 80 मीटर। ठीक है, अब देखा हमने फिगर में कि 200 मीटर कवर करने के लिए टाइम कितना लगा, 200 मीटर के लिए टाइम लगा 10 मिनट्स। 1 मीटर के लिए टाइम कितना लगेगा, 10 अपॉन टू हंड्रेड, और 80 मीटर के लिए टाइम कितना लगेगा, 10 upon two hundred into eighty, zero two four ज़ा एट, तो कितना आया 4 मिनट्स। तो देखो 4 मिनट है हमारे ऑप्शन में, तो यहाँ पे हमारे ऑप्शन में है हमारे पास 4 मिनट, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, 4 मिनट्स। फोर्थ पार्ट में बोला है at what distance the object become stationary, किस डिस्टेंस पे जो ऑब्जेक्ट है वो स्टेशनरी हो गया, मतलब फिक्स हो गया। तो 200 मीटर पे हुआ था, तो इसमें कुछ सॉल्व नहीं करके देखना पड़ा, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, 200। Now the second question is in the adjoining figure, adjoining distance time graph, ये भी हमें टाइम और डिस्टेंस दिया है। टाइम हमारे पास है एक्स एक्सिस पर और डिस्टेंस है हमारे पास वाई एक्सिस पर। फिर क्वेश्चंस बोले हैं तो सबसे पहले हम रीड करते हैं और उनके पॉइंट्स के नेमिंग लिखते हैं। यहाँ पे देखो जो स्मॉल ब्लॉक है वो फाइव फाइव का गैप है और यहाँ पे जो ग्रेटर ब्लॉक है वो टेन टेन का गैप है। ये वाला पॉइंट आप देखो तो वाई एक्सिस पे ट्वेंटी, एक्स पे जीरो, तो ये पॉइंट क्या बना, जीरो ट्वेंटी। ये वाला पॉइंट ऑब्जर्व करें तो एक्स एक्सिस पे टेन और वाई एक्सिस पे फिफ्टी, तो ये बना टेन एंड फिफ्टी। थर्ड देखें तो ये फिफ्टीन और ट्वेंटी, तो यहाँ पे आया फिफ्टीन कॉमा ट्वेंटी। ये वाला पॉइंट ट्वेंटी कॉमा ट्वेंटी। ये वाला पॉइंट देखो फिफ्टी और नीचे ट्वेंटी, सो ट्वेंटी एंड फिफ्टी।
ये पॉइंट देखो 25 एंड 50। सबसे पहला काम हमने क्या किया, सबकी नेमिंग दे दी, सारे पॉइंट्स बता दिए हमने। अब आ जाते हैं फर्स्ट पार्ट पे। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास क्या बोला है, फर्स्ट पार्ट में पूछा है speed between, between 0 to 10 seconds, speed between 0 to 10 seconds. अब 0 सेकेंड यहाँ पे है, 10 सेकेंड यहाँ पे है। 0 सेकेंड पे स्पीड कितनी है, एट, ये इसका हो गया at 0 second speed equals to, अच्छा स्पीड बतानी है तो पहले तो डिस्टेंस देखते हैं, distance equals to 20 metre, ठीक है। At 10 second distance will be 10 second यहाँ पे है तो डिस्टेंस है हमारी 50 मीटर्स, ठीक है। तो टोटल हमारे पास डिस्टेंस कितनी आई, टोटल डिस्टेंस कवर्ड, या हम क्या लिख सकते हैं इसको, डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है। जो क्वेश्चन आएगा उसके लिए डिस्टेंस हमारी क्या बनी, हमने डिस्टेंस कवर की 50 माइनस 20 that is 30 metre. Time बना हमारे पास 10 माइनस 0 यानी कि 10 सेकेंड। तो स्पीड क्या होती है हमारे पास, distance upon time, that is 30 upon 10। तो कट करके हमारा आंसर क्या आ गया, 3। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर हमारे पास क्या है, 3 मीटर पर सेकेंड। मैं यहाँ पे भी लिख देती हूँ 3 मीटर पर सेकेंड। अब आ जाते हैं सेकेंड पार्ट पे। सेकेंड पार्ट में बोला है at what time interval speed is 0। कौन से टाइम इंटरवल पे स्पीड 0 थी। स्पीड 0 का मतलब वो फिक्स है हमारे पास, चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। डिस्टेंस भी हमारे पास चेंज नहीं हो रही। अब यहाँ पे आप देखो, अगर 15 टाइम है तो भी डिस्टेंस 20 है, अगर हमारे पास टाइम 20 तो भी स्पीड हमारी क्या है, 20 है। तो इन दोनों के बीच में हमारा क्या होगा, स्पीड जो है वो 0 रहेगी क्योंकि स्पीड में कोई चेंज नहीं आ रहा। डिस्टेंस क्या होगी, 20 माइनस 20 यानी कि 0। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, हमारा आंसर क्या हो जाएगा सेकेंड पार्ट में, बिटवीन, कहाँ पे लिखूँ मैं, ये रहा सेकेंड पार्ट, बिटवीन कितना सेकेंड हुआ हमारा, 15 टू 20 सेकेंड, ठीक है। फिर उसके बाद बोला at what time speed is abruptly too high. Abruptly too high का मतलब एकदम से बढ़ रही है, बहुत ही ज़्यादा। किस टाइम पे बढ़ रही है, ठीक है, हमें ये देखना है कि किस टाइम पे स्पीड बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है एकदम से। देखो यहाँ पे एकदम से फिक्स जा रही थी, यहाँ से यहाँ तक, और फिर आप देखो ट्वेंटी सेकेंड पे एकदम से बढ़ती हुई स्पीड हमारी कहाँ पहुँच गई, फिफ्टी टाइम तक पहुँच गई, फिफ्टी डिस्टेंस तक। तो ऑब्वियसली स्पीड एकदम बड़ी होगी तभी यहाँ पहुँचे हैं। तो हमें क्या लिखना है, एट ट्वेंटियथ सेकेंड। तो हमारे थर्ड पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा, एट ट्वेंटियथ सेकेंड, क्योंकि एकदम से बड़ा है। फिर आ जाता है fourth part, total distance travelled by the body in twenty five seconds. अब ट्वेंटी फाइव सेकेंड में आप देखो ये ट्वेंटी फाइव सेकेंड है और डिस्टेंस कितनी कवर हुई है यहाँ पे टोटल हमारे पास, ये आ गई यहाँ तक फिफ्टी है। अब टोटल कितनी डिस्टेंस कवर हुई, यहाँ आई ट्वेंटी, फिर उसके बाद कहाँ तक पहुँचे हम, फिफ्टी। अब देखा यहाँ टेन, यहाँ ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी ऐसे पहुँचा। तो हमें बताना है, हमें ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव सेकेंड तक अगर हम चले हैं तो कितने डिस्टेंस कवर हुई। तो हमने स्टार्ट कहाँ से किया था, इस पॉइंट से, तो ये तो काउंट होगा नहीं। फिर हमने यहाँ पे कितने डिस्टेंस कवर कर ली, यहाँ पे हमने कवर कर लिया टेन मिनट्स में, फिर हम आए फिफ्टीन मिनट्स में, यहाँ पे ट्वेंटी आई हमारे पास, फिर यहाँ पे भी ट्वेंटी और फिर यहाँ पे फिफ्टी और फिर यहाँ पे फिफ्टी, ये सारे डिस्टेंसेस हमने कवर किए हैं। अब देखो कहाँ से डिस्टेंस स्टार्ट हुई थी, दोबारा से डिस्कस करते हैं वही चीज़। यहाँ से स्टार्ट हुआ ट्वेंटी से मैं पहुँची हूँ सबसे पहले फिफ्टी तक, मैंने ये डिस्टेंस कवर की। ट्वेंटी से फिफ्टी कितनी डिस्टेंस कवर हुई, थर्टी, ठीक है। फिर फिफ्टी से मैं नीचे फिर ट्वेंटी की तरफ आ गई, तो कितनी डिस्टेंस कवर हुई, थर्टी। यहाँ ट्वेंटी का ट्वेंटी ही रहा, कोई डिस्टेंस ही कवर नहीं हुई, तो यहाँ डिस्टेंस बनी ज़ीरो। फिर यहाँ पे ट्वेंटी से हम कहाँ तक पहुँचे, फिर फिफ्टी तक पहुँचे, तो कितनी डिस्टेंस कवर हुई, थर्टी। फिर हम फिफ्टी से फिफ्टी तक ही रहे तो कितनी डिस्टेंस कवर हुई, ज़ीरो। तो ये देखो मैंने ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव सेकेंड में डिस्टेंसेस कवर कर ली। तो फोर्थ पार्ट में हमारे पास क्या आएगा, हम कैसे लिखेंगे, distance covered equals to thirty plus thirty plus zero plus thirty plus zero. तो टोटल हमने कितनी डिस्टेंस कवर की, नाइन्टी मीटर्स। तो ये हमारा आंसर हो गया फोर्थ पार्ट का। फिर आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन में बोला है in the following distance versus time graph. तो अब थर्ड क्वेश्चन में भी सबसे पहले हमें दिख रहा है भाई डिस्टेंस वर्सेस टाइम ग्राफ है, तो सबसे पहले पॉइंट्स के नेम दे देते हैं। यहाँ पे मार्क है तो ये पॉइंट बना ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे मार्क है तो ये पॉइंट बना टेन ज़ीरो, और यहाँ पे मार्क है तो ये पॉइंट हमारे पास बन रहा है फाइव एंड फिफ्टी। तीनों का नाम दे दिया हमने। फिर उसके बाद बोला है फर्स्ट पार्ट में find the average speed between zero to ten second. Zero to ten second के बीच में एवरेज स्पीड बतानी है। अब स्पीड कब बताएंगे हम, third question first part. Speed क्या होती है हमारे पास, equals to distance upon time. और डिस्टेंस कितनी कवर हुई है, ज़ीरो टेन सेकेंड्स के बीच में, यानी कि टेन माइनस ज़ीरो बना टाइम। टेन सेकेंड्स तक उसने कितनी डिस्टेंस कवर की, उसी वाले पहले वाले क्वेश्चंस की तरह देखो, ज़ीरो से फाइव सेकेंड में डिस्टेंस कितनी कवर हुई, फिफ्टी। फाइव सेकेंड से अगेन टेन तक आया तो भी डिस्टेंस कितनी कवर हुई, फिफ्टी। तो हमारे पास जो टोटल डिस्टेंस कवर हुई वो कितनी आएगी, फिफ्टी प्लस फिफ्टी। तो ये कितना बना, hundred upon ten, cancel out हुआ तो कितना आ गया, टेन मीटर पर सेकेंड। बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, आपको बहुत अच्छे से करनी है। फिर आता है सेकेंड पार्ट। अब सेकेंड पॉइंट में बोला है find speed between zero to five. अब ये स्पीड क्या होगी, वही डिस्टेंस अपॉन टाइम, और स्पीड के टाइम क्या है, फाइव सेकेंड माइनस ज़ीरो। ज़ीरो से फाइव सेकेंड में हमने कितनी डिस्टेंस कवर की है, हमने फिफ्टी कवर किया। सो fifty upon five cancel out होके ये भी कितना आ गया, टेन मीटर पर सेकेंड। ठीक है, यही क्वेश्चन में पूछा था। फिर आ जाते हैं फोर्थ पार्ट पे। फोर्थ पार्ट में बोला है बाय ऑब्जर्विंग द ग्राफ, आपको ग्राफ ऑब्जर्व करना है, change in y if x changes from minus four to zero. अब x चेंज हो रहा है माइनस फोर से ज़ीरो, तो y क्या चेंज हुआ है आप खुद देखो, ज़ीरो से टू, तो y में क्या चेंजेस आया है हमारा, y changes, change in y पूछा है, तो हम क्या लिखेंगे फर्स्ट पार्ट में, y changes from zero to two, तो चेंज कितना आ जाएगा, change equals to two minus zero equals to zero. तो यहाँ पे हमारे पास चेंज आया टू में से माइनस करके। ठीक है, फिर पूछा है second part, change in y if x changes from zero to four. अब देखो ज़ीरो से फोर चेंज हुआ तो फोर पे यहाँ, तो y भी कहाँ चेंज हुआ, ज़ीरो से फोर, तो y में क्या चेंजेस आ जाएंगे सेकेंड पार्ट में, change equals to four minus zero यानी कि फोर। तो हमारे पास कितना चेंज आया, नहीं पर ग्राफ हमारा कहाँ से चेंज हो रहा है, टू से फोर, तो हमारे ग्राफ में क्या चेंजेस आएंगे, फोर माइनस टू, तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा यहाँ पे। थर्ड में क्या बोला है, give the reason why change in y is same in one and two. क्यों है चेंज सेम, तो आप देखोगे ग्राफ क्या है हमारी, एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन है तो मतलब इक्वल चेंजेस रहेंगे। तो थर्ड पार्ट में हम लिखेंगे graph is a line, therefore changes will be same. Changes क्या होंगे, हमेशा सेम रहेंगे। तो ये तो थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हमें ग्राफ में से रीड करने हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बहुत ध्यान से और बहुत अच्छे से करने हैं।